हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे अंबाला से कालाअम्ब और अंबाला से मोहाली तक बन रहे ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, अंबाला से कालाअम्ब का सफर अब चंद मिनटों में पूरा होगा। 33 किलोमीटर लंबा हाईवे बनने जा रहा है। हरियाणा के गृह एवं स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने अम्बाला कालाअम्ब और अम्बाला मोहाली ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे को मंजूरी दिलाने के लिए केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी का आभार व्यक्त किया है। अनिल विज ने ट्वीट कर दोनों परियोजनाओं को मंजूरी प्रदान करने के लिए धन्यवाद दिया है। आर्थिक और सामाजिक लाभ। विज ने कहा कि अंबाला से कालाअम्ब और अंबाला से मोहाली के लिए ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे के लिए एक हजार एक सौ तिरासी पॉइंट सत्तर करोड़ रुपए की मंजूरी केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी द्वारा दी गई है, जो अंबाला की कनेक्टिविटी को और भी बेहतर बनाएगी। इससे वाहन चालकों को तेज और सुरक्षित यात्रा का लाभ मिलेगा। ध्यान देने योग्य बात है कि इससे पहले भी गृह मंत्री अनिल विज के प्रयासों से आठ सौ पचासी करोड़ रुपए की लागत से 40 किलोमीटर लंबी अंबाला ring road परियोजना को मंजूरी दी गई थी, जिसका काम वर्तमान में तेजी से चल रहा है। अम्बाला कालाअम्ब हाईवे का विवरण। यह नया 33 किलोमीटर लंबा अम्बाला कालाअम्ब हाईवे अम्बाला ring road से शुरू होगा और शहजादपुर से होकर कालाअम्ब तक जाएगा। फोर लेन हाईवे पर दो बड़े पुल और कई छोटे पुलों का निर्माण होगा। हाईवे पर 15 वाहन अंडरपास भी बनाए जाएंगे और हर गांव से हाईवे पर चढ़ने के लिए अलग से रास्ते की व्यवस्था होगी। नया हाईवे अंबाला ring road से पंजोखरा गांव के पास जुड़ जाएगा और यह पुराने नारायणगढ़ रोड से अलग होगा। अंबाला मोहाली हाईवे का विवरण। इसके अलावा 31 किलोमीटर लंबा नया अंबाला मोहाली हाईवे भी नेशनल हाईवे अथॉरिटी द्वारा बनाया जा रहा है, जिससे अंबाला और मोहाली के बीच की कनेक्टिविटी और भी बेहतर हो जाएगी। यह हाईवे छह लेन का होगा, जिससे वाहन चालकों को अधिक सुविधा और बेहतर यात्रा अनुभव मिलेगा। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।